तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज Objective Question का सीरीज चल रहा है ना, उसका पार्ट थर्टीन है, जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर थर्टीन यानी कि तेरहवें चैप्टर के सारे Objective Question को कंप्लीट करने वाले हैं। हर एक Objective Question को आप लोगों को ध्यान से देखना है, ठीक, और समझ कर सबसे पहले आप लोग अपने हिसाब से आंसर दे लीजिएगा, फिर मैं आप लोगों को सही आंसर तो बताऊंगी, तो मेरे आंसर से मिलाकर आप लोगों को लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर बताना है कि आप लोग कितना Objective Question सही कर पाए हैं अपने हिसाब से, ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक। और उसके बाद से हर एक Objective Question का तो मैं सही आंसर बताऊंगी, तो उसके साथ उसका सही आंसर याद करते चलना है, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए यहाँ पर ऑलरेडी चैप्टर का नाम लिखा हुआ है मेरा सफ़र, जो कि एक नज़्म है, ठीक। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि मेरा सफ़र नज़्म के शायर कौन है, यानी कि ये जो कविता है नज़्म, ये चैप्टर के राइटर कौन है, मतलब इस नज़्म, इस कविता के शायर कौन है, आप लोग को यही बताना है। तो इस नज़्म के शायर हैं अली सरदार जाफ़री, जो कि मेरा सफ़र नाम का नज़्म लिखे हैं, ठीक। तो option number D is your right answer. और अली सरदार जाफ़री का लिखा हुआ एक और भी नज़्म, जो कि इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग यानी कि पार्ट ट्वेल्व में जो क्या नाम था, गुफ्तगू, हाँ गुफ्तगू नाम के चैप्टर का हम लोग Objective Question किए थे। तो गुफ्तगू नाम का भी जो नज़्म है ना, उसको भी अली सरदार जाफ़री ने ही लिखा है, और मेरा सफ़र नाम का ये जो नज़्म है इसको भी अली सरदार जाफ़री द्वारा ही लिखा गया है, ठीक। तो ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि मेरा सफ़र नज़्म की हैयत क्या है, ठीक, यानी कि मेरा सफ़र नाम का ये जो नज़्म है कविता, ये किस किस टाइप का नज़्म है, ठीक। तो ऑप्शन ए में है आज़ाद, बी में है पाबंद, सी में है तनक़ीदी और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, मेरा सफ़र नाम का ये जो नज़्म है ना, ये एक आज़ाद नज़्म है जिस पर कोई पाबंदी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि अली सरदार जाफ़री की वफ़ात कब हुई। ऑप्शन ए में है बारह जून, बारह इधर आ जाएगा, बारह जून उन्नीस सौ अंठानवे, बी में है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे को, सी में है एक अगस्त दो हज़ार को, मतलब एक अगस्त दो हज़ार को, और डी में है पाँच मई उन्नीस सौ संतानवे को। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक अगस्त दो हज़ार को अली सरदार जाफ़री की वफ़ात हो गई, यानी कि उनकी मौत हो गई। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर चार है कि किस फ़ारसी शायर से मुतासर होकर मेरा सफ़र नज़्म लिखी गई। किस फ़ारसी शायर से मोटिवेट होकर मेरा सफ़र नाम का ये जो नज़्म है ये लिखा गया, यही आप लोगों को बताना है। तो ऑप्शन ए में है कार्ल मार्क्स, बी में है अल्लामा इकबाल, सी में है जॉन गिलक्रिस्ट और डी में है मिर्ज़ा गालिब। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अल्लामा इकबाल से मोटिवेट होकर मेरा सफ़र नाम का ये नज़्म लिखा गया। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर फाइव है कि दर्ज ज़ैल में से कौन अली सरदार जाफ़री का लिखा हुआ तनक़ीदी किताब नहीं है। यहाँ पर आप लोग को बताना है तनक़ीदी किताब नहीं है, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन में है ऑप्शन ए में है लखनऊ की पाँच रातें, बी में है इकबाल शनासी और डी सी में है पैगम्बरान पैगम्बरान सुखन और डी में है तरक्की पसंद अदब। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए देखा जाए ना तो ये चारों का चारों किताब जो है ना अली सरदार जाफ़री का तनक़ीदी किताब है, लेकिन इसका option number D right answer होना चाहिए, ठीक है। लेकिन तरक्की पसंद अदब भी, ये भी देखा जाए तो एक तरह से तनक़ीदी किताब ही है अली सरदार जाफ़री का, ठीक है। बाकी तो लखनऊ की पाँच रातें, इकबाल शनासी और पैगाम पैगम्बरान सुखन, ये तीनों किताब तो तनक़ीदी किताब है ही है अली सरदार जाफ़री की। और जहाँ तक मुझे लगता है कि ये भी तरक्की पसंद अदब भी क्या है, एक तरह से तनक़ीदी किताब ही है। तो चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगर आप लोग ऐसा सोचे हैं कि ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए तो बिल्कुल आप लोग सही सोचे हैं, आप लोग इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर सिक्स है कि अली सरदार जाफ़री को ज्ञानपीठ अवार्ड कब मिला? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ अंठानवे, बी में है उन्नीस सौ संतानवे, सी में है उन्नीस सौ छियानवे और डी में है उन्नीस सौ पंचानवे। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ संतानवे में अली सरदार जाफ़री को ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर सात है कि अली सरदार जाफ़री को पद्मश्री का अवार्ड कब मिला? ऑप्शन ए में है 2000, बी में है उन्नीस सौ पैंसठ, सी में है उन्नीस सौ सत्तर और डी में है उन्नीस सौ सड़सठ। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ सड़सठ। उन्नीस सौ सड़सठ में अली सरदार जाफ़री को पद्मश्री का अवार्ड मिला था। लास्ट क्वेश्चन देखिए, अली सरदार जाफ़री की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है मुजफ्फरपुर, बी में है दिल्ली और सी में है बलरामपुर और डी में है अलीगढ़। तो ये आप लोगों को मालूम होगा कि अली सरदार जाफ़री की पैदाइश यूपी के बलरामपुर में हुई थी। तो option number C is your right answer.
तो ये था चैप्टर नंबर थर्टीन का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो वीडियो को लाइक तो बनता है, अभी तक लाइक नहीं किए वीडियो को तो फटाफट लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ले, ठीक। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।